हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका The Anju's Kitchen में। आज अंजूज़ किचन में मैं आपके लिए मेरे स्टाइल के आलू के पराठों की रेसिपी लेके आई हूँ और ये यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी आलू के पराठे बनके तैयार हुए हैं और ये आलू के पराठे बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आती हैं। तो चलिए आलू के पराठे बनाना शुरू करते हैं मेरे अंदाज़ में। आलू के पराठे बनाने के लिए मैंने लगभग आधा किलो आलू उबाल लिए हैं। उनमें मैंने कटा हुआ प्याज, कटी हुई हरी मिर्च और हरा धनिया वो डाल दिया है और साथ में डाला है स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, हींग और थोड़ा सा मैंने इसमें अजवाइन भी डाला है और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। हल्दी डालने से इसका कलर बड़ा अच्छा आ जाता है और ये ही है जो बच्चों को अट्रैक्ट करता है। तो सबसे पहले मैंने एक छोटा सा आलू का पराठा बना लिया है, हमारे भगवान के नाम का छोटा सा आलू का पराठा बना दिया है। ये देखिए बहुत ही क्यूट सा है और बहुत ही इजीली बन जाता है। ये देखिए किस तरीके से मैं इसको बना रही हूँ। दोनों तरफ से मैंने इसको सेक लिया है और अब मैं देसी घी से इसको सेक रही हूँ और ये हो गया आलू का पराठा रेडी। मैंने गैस को चढ़ा दिया है, हाथ जोड़ लिए हैं और अब मैं बनाना शुरू करती हूँ आलू का पराठा हमारे लिए। तो ये इस तरीके से मैंने आलू एक आटे की लोई ले ली है, उसको पतला सा बेल लिया है और ये देखिए इस तरीके से बेला है। इसमें मैंने काफ़ी अच्छे से आलू की स्टफिंग डाली है। तो ये देख सकते हैं बहुत ही भर के डाली है, क्योंकि आलू के पराठे में यदि आलू ही ना हो तो मज़ा ही किस बात का। तो आलू के पराठे का खाने का मज़ा ही नहीं आएगा। इसको अच्छे से मैंने आलू का पराठा बन के इसे अच्छे से मैंने स्टफ़ कर लिया है और अब मैं सूखा आटा इस तरीके से डाल रही हूँ और इसको बेल लूँगी। तो सबसे पहले अपनी हथेलियों की उंगलियों की मदद से इसको इतना फैला लेंगे ताकि जब हम इसको बेलन से बेलें तो ये फटे ना। तो ये देखिए इस तरीके से आपको ऊपर आलू दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि आलू मैंने इसमें बहुत ज़्यादा भरे हैं तो इसमें आलू दिख रहे हैं। और अब मैंने इसको तवे में डाल दिया है। फ़िलहाल मैंने ये नॉन स्टिक तवा लिया है, आप इसको कैसे भी तवे में बना सकते हैं। और दोनों तरफ से इसको हल्का सा मैंने पका लिया है और अब इसमें देसी घी लगा दिया है। देसी घी लगाने के बाद इसको थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसमें एक करारापन, क्रिस्पीनेस आ जाए। तो वो आपको डिपेंड करती है आप पे कि आपको कितना क्रिस्पी आलू का पराठा पसंद है। तो ये देखिए ये कितना ही टेस्टी सा मज़ेदार सा आलू का पराठा बनके तैयार है।
और अब अपने बेटे की डिमांड पे मैं ये आलू के पराठे में थोड़ा सा चीज़ डाल रही हूँ। तो मैंने ये चीज़ इसमें डाल दी है और इस तरीके से मैंने वापस इसमें आ, आ, एक स्टफिंग भर के अच्छे से लोई बना ली है और पैक कर दिया है इसको अच्छे से। और अब वापस सूखा आटा डाल के इसको अपनी उंगलियों की सहायता से मैं पहले इतना फैला लूँगी ताकि जब हम इसको बेलन से बेलें तो ये आ, इसमें से स्टफिंग बाहर ना आए। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से फैला लिया है और अब मैं इसको बेलन से बेल रही हूँ और ये हो गया है तैयार। और अब मैं इसको डालूँगी तवे पर। ये देखिए एक्सेस आटा मैंने झाड़ लिया है और इसको तवे में मैंने सेक लिया है। दोनों तरफ़ से जब पक जाएगा तो इसमें मैं देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। देसी घी लगा के मैंने दोनों टाइप दोनों तरफ़ से इसको अच्छे से आ, सेक लिया है, शैलो फ्राई कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितना टेस्टी सा आलू का पराठा बनके तैयार है। और अब मैंने गर्मा गर्म आलू के पराठे सर्व करने शुरू कर दिए हैं और इस तरीके से मैं आलू के पराठे बना रही हूँ। आप देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी स्टफिंग भरी है और बिल्कुल भी आलू का पराठा फट नहीं रहा है और ना ही ये बिल्कुल जला है। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी सा आलू का पराठा बनके तैयार है।
ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे Channel को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को Like kijiye. जल्दी मिलूंगी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।